आईए फक्तो आज जानते हैं सोंबार बर्त की कथा तो एक बार बोलिए प्रेमशे भगवान शीव की जै माता पार्वती की जै एक समय की बात है किसी नगर में एक साहुकार रहता था उसके घर में धनकी कोई कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वह बहुत दुखी था पुत्र प्राक्ति के लिए वह परतेक सोंबार को बर्त रखता और पूरी सर्धा के साथ सीव मंदिल जाकर भग देखकर एक दिन मा पार्वती परसंद हो गई और भगवान सीव से उस साहुकार की मनोकामना पूंट करने का आग्रह किया पार्वती जीन की इच्छा सुनकर भगवान सीव ने कहा कि है पार्वती इस संसार में हर प्रानी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्य में जो हो उसे भोगना ही परता है लेकिन पार्वती जी ने साहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनोकामना पूंट करने की इच्छा जताई माता पार्वती के आगरापर सीव जी ने साहुकार को पुत्र प्राप्ती का परदाम तो दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा कि उसके बालक की आयू केवल बारा बर्ष होगी माता पारवती और भगवान सीव की बात चीत को साहुकार सुन रहा था उसे न तो इस बात की खुशी थी और नहीं दुख वो पहले की भाती सीव जी की पूजा करता है उस समय के बाद साहुकार के घर एक पुत्र का जन्म हुआ वह बालक 11 बर्ष का हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेज दिया गया साहुकार ने पुत्र के मामा को बुला कर उसे बहुत सारा धन दिया और कहा कि तुम इस बालक को कासी बिद्या प्राक्ति के लिए ले जाओ और मार्ग में यक कराना जहां भी यक कराओ वहां परहामनों को होजन कराते और दचना देते हुए जाना दोनों मामा भतीजा इसी तरह यक कराते और परहामनों को दान दचना देते कासी की ओर चल परे रात में एक नगर परा जहां नगर के राजा की कन्या का बिवा था लेकिन उस राजकुमार से उसका विवा होने वाला था वह एक आख से कनहा था राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के कनहा होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोची साहुकार के पुत्र को देखकर उसके मन में एक विचार आया उसने सोचा क्यों ना इस बालग को दुलह पना कर राजकुमारी से विवा करा दू विवा के बाद इसको धन दे कर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने घर जाऊंगा लड़के को दुलहे के बस्त पहना कर राजकुमारी से विवा कर दिया लेकिन साहुकार का पुत्र इमंदार था उसे यह बात अन्याय संगत नहीं लगी उसने अवसर पाकर राजकुमारी की चुन्द्री के पल्ले पर लिखा की तुम्हारा बिवा तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा वो एक आख से कनहा है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुन्द्री पर लिखी बाते पढ़ी तो उसने अपने माता पिता को यह बात बताई राजा ने अपनी पुत्री को बिदा नहीं किया जिससे बात वापस चली गई दुसरी और साहुकार का लरका और उसका मामा कासी पहुँचे और वहां जाकर उन्होंने यग किया जिस दिन लरके की आयू 12 साल की हुई उसी दिन यग रखा गया लरके ने अपने मामा से कहा की मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा तु अंदर जाकर सो जाओ सीब जी के बरदान अनुसा कुछ ही देर में उस लरके की परान निकल गए मिर्थ भाजे को देख उसके मामा ने बिलाप सुरू किया संयोग बस उसी समय सीब जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती भगवान से कहा स्वामी मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहा आप इस बेक्ती के कर्ष्ट को अव्यस दूर करें जब सीब जी मिर्थ बालक के समिप गए तो वह बोले कि यह उसी साहुकार का पुत्र है जिसे मैंने बारा बर्ष की आयू का बरदान दिया था अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मातरभाव से भिभोर माता पारवती ने कहा कि है महादेव आप इस बालक को और आयू देने की किर्पा करें अन्य था इसके बियोग से इसके माता पिता भी तरब तरब कर मढ़ जाएंगे माता पारवती के आगरा पर भगवान सीव ने उस लरके को जीवित होने का बरदान दिया सीव जी की किर्पा से वह लरका जीवित हो गया सिच्छा समात करके लरका मामा के साथ अपने नगर की ओड चल दिया दोनों चलते हुई उसी नगर में पहुचा जहां उसका विवा हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यक का आयोजन किया उस लड़के के ससूर ने उसे पहचान लिया और महर में ले जाकर उसकी खातीदारी की और अपने पूतरी को विदा किया इधर साहुकार और उसकी पतनी भूखे पियासे राकर बेटे की परतिच्छा कर रहे थे उन्होंने प्रन कर रखा था कि यदि उन्हें अपने बेटे की मिल्तू का समचार मिला तो वो भी प्रांत याग देंगे प्रन्तू अपने बेटे की जिवित होने का समचार पाकर वो बेहत पर्षन हुई उसी रात भगवान सिभ ने बेपारी के सपन में आकर कहा खेस रेट मैंने तेरे सोम बार के बर्थ करने और बर्थ कथा सुनने से परसन होकर तेरे पुत्र की लंबी आयू परदान की है इसी परकार जो कोई सोम बार बर्थ करता है या कथा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त महोकामनाई पुर्ण होते हैं तो एक बार बोलिए प्रेमशे सीव जी की जै माता पार्वती की जै आरती सीव जी की ओम जै शिव ओम कारा स्वामी जै शिव ओम कारा प्रम्हा विश्नु सदाशिव अरिधांगी धारा ओम जै शिव ओम कारा एकानने चतुरानने पंचानने राजे स्वामी पंचानने राजे हन सासने गरुरासने विश्वा हन साजे ओम जै शिव ओम कारा दो भुजे चार चतुर भुजे स्वामी दासे भुजे आती सोहे तिरी गुनी रूपे नी रखीते तिरु बनी जन मोहे ओम जय शिव ओम कारा अच्छी माला बनी माला मुंडी माला धारी स्वामी मुंडी माला धारी तिरु पूरारी कंसारी करी माला धारी ओम जय शिव ओम कारा सेतां बर पीतां बर बाघां बर अंगे स्वामी बाघां बर अंगे सनिकादि की गरु नादि की भूतादि की संगे ओम जय शिव ओम कारा करी के माधिक मंडल चाक्रे तिर्शुले धारी स्वामी चाक्रे तिर्शुले धारी सुखे कारी दुखे हारी जगे पालने कारी ओम जय शिव ओम कारा प्रम्हा विष्णु सदाशिवी जानति अभिवेका स्वामी जानति अभिवेका मधु कै तब दो मारे सुर्भा यही निकरे ओम जय शिव ओम कारा लाच्मी वाशा वित्री पार्वती संगा स्वामी पार्वती संगा पार्वती अरधंगी सिव लहरी गंगा ओम जय शिव ओम कारा पर्वती सोहे पार्वती संकर कैलासा स्वामी संकर कैलासा भांगि धथूरि का भोजन भाश्मी में बसा ओम जय शिव ओम कारा जटा में गंगा बहती है गल मुंदने माला स्वामी गल मुंदने माला से सिना गिलिप टावती ओधते मिर्ग छाला ओम जय शिव ओम कारा कासी में बिराजे विश्विनाथी नंदी ब्रमिचारी स्वामी नंदी ब्रमिचारी निती उठी दर्सन पावती महिमा अतिभारी ओम जय शिव ओम कारा तिरी गुने स्वामी जी की आरती जो कोई नरे गावे स्वामी जो कोई नरे गावे कहात सिवानन्द स्वामी मने बांचिते फले पावे ओम जय शिव ओम कारा प्रभु हरा सिव ओम कारा सिव जी की जय माता पार्वती की जय अर्वा में थायाँ